बिस्मिल्लाहिर रह्मान रहीम असलाम लिक्म स्टूडरंट्स उमीदा कि आप लोग बिल्कुल कहरियत से होंगे मैं आज आपी कंप्यूटर की टीचर हूँ आज हम लोग अपने सेकिंड टर्म का लेक्षर नमबर 4 स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नमबर 3 सबसे पहल अपने लगे हैं एडिटिंग डाना के बारे में कि हम लोग अपने टाइप किया है उसको कैसे एडिट कर सकते हैं साथ कुछ आज हमने इसमें डिस्कस करने हैं पिर हम ने पढ़ना है आज एंट्रिंग और फोर्मूला कि हम लोग अपने spreadsheet के ओपर formulas कैसे enter कर सकते हैं क्या procedure है सारा कुछ A2G आज हमने इसमें discuss करना है साथ ही साथ आज हमने mathematical formulas भी पढ़ने हैं operators हमारे पास यह 4 होते हैं plus minus static and division आज हमने इस सारे formulas को discuss करना है अच्छे तरीके से और पढ़ना है कि हम लोग इसको spreadsheet में कैसे perform कर सकते हैं आपके book में ज़्यादा पूरी explanation दी गई है अब हम आप लोग book से देखते हैं यह देखें students आपके पाफ फर्स topic आता है editing data का editing data means doing any changes in it क्या के पास spreadsheet है अगर आपने कोई भी data लिख दिया है यह से month लिख दिया है अगर इसके spelling गलत हो गए है आप इसको edit करना चाहते हो तो आप उसको कोई भी data जो आपके पास लिखा हुआ इवन के formula हो पर function होता हम लोग उसको edit कर सकते हैं उसके बाद हमारे पास आता है editing data click on the cell and re-type the text कि हम लोग सबसे पहले cell के उपर click करते हैं पर हम लोग text को दुबारा से उस पर re-type करते हैं सबसे एक step यह होता है second step हमारे पास कहा है go to the formula bar यह हम लोग यह मारे पास formula bar है इस formula bar पर जाएंगे और select करेंग the incorrect text with the mouse and re-type it और mouse के साथ अगर हम उस जो हमने गर्द लिखी हुई है word उसको select करेंगे then उसको correct करके दुबार re-type करेंगे तो हमारे पास data add हो जाएगा इसमें अब तायरे two methods है first method है कि आप लोग cell जो आपके पास है उसको ही click करके कर सकते हो second है आपके पास कि अगर आप cell के साथ नहीं कर सकते तो आपने formula बार पर जाना है formula बार पर word लिखना है जो आपने change करना है word लिखके वहां पर spelling new spelling जो है correct spelling वो लिखने है पिर आपके पास जो data के अंदर word होगा automatically उसके spelling वहां पर change हो जाएगे ठीक है पिर आपके पास autofilling data autofilling is the use of the fill handle to copy data and sequence across a range of cells the fill handle is at the right corner of each cell अब देखें उन्होंने कहा है कि autofilling data जो होता है वो हम लोग use करते हैं data को copy करने के लिए और data को range of cells होते हैं हमको sequence पे लेके आने के लिए ठीक है और जो fill handle का cell होता है ये हर cell के right corner के उपर बना होता है एम लोगों ने इसको autofilling data का मतलब यह है कि हम लोग इसमे को भी हमापस data लिखा हुआ ₹ ये इसको apse a range पे लेके आना है तो उसको drag करके range पे लेके आसकते हैं उसको copy कर सकते हैं उसको एक sequence में लेके आसकते हैं उसको कहते है pale講 अटofilling data कि आप्षिन कहां पर होती है कैसे यूज कर सकते हैं उसको मसारा देखें सबस्ट आपके पास select the cell with the content to fill जो आपने सबसे पहले वह वह वाले cell select कर लेना है जिसके साथ आपने डेटा को फिल करना है आटो फिलिंग के जरीए point at the black square that appears in the bottom right corner of the cell until the mouse pointer becomes the fill handle आपके पास इस तरह का picture में देखें एक box बनावा है active suggestion कहते थे यहां पर right corner के उपर एक चोटा सा यहां पर निशान बना होता है box चोटा से black square का निशान बना होता है अगर हम उसको drag करते हैं उस निशान को autofilling कहते हैं उसके जरी हम अपने data को autofill कर सकते हैं third step है click and drag in the direction of the range to fill अगर आपने कोई range fill करनी है तो आप लोग इस वाले point को drag माउस के जरी क्लिक करते हैं then उसको हम drag करते हुए जहां तक हमने लेके जाना होता है वहां तक ले जाते हैं next picture में आप लोग देखें c में लिखा है two four six eight ten twelve fourteen and sixteen तो उन्होंने two से लेके sixteen तक सब को square में लेके autofill करना था उन्होंने हमने क्या किया black square जो हमापस active cell था एक उसको drag किया और यह सारे हमारे पास आ जाते हैं इस तरह हमारे पास autofill range बन जाती है ठीक है अब देखें हमारे पास आता है excel copies the contents of the cell across the range that user selects this feature becomes very powerful when used with cells containing formula a lot of time can be saved by copying formula across a range of cells अगर हमारे पास इस तरह हमने कुछ formula copy करना है कुछ copy करना था हम उसको बार बार लिखते हैं इसमें अगर हम लोग autofill कर लें तो हमें वह चीज़ बार बार नहीं लिक नहीं पड़ेगी इस हमारे पस अपना time भी save होजेगा बहुत जादा और हम लोग तोरे वक्त में ब्लैक स्कूर में होता है और यहां पर जैसे एक्टिफ सहल है उसकी बिल्कुल जहां पर चोटा सगर के ब्लैक स्कूर बना होता है उसको हम क्लिक करते हैं मौस के जरीए उसको ड्रै कर देते हैं तो हम आपस autofill data बन जाता है अब हमारे पास आता है next topic entering a formula क्या हम लोग अब आप spreadsheet के अंदर अपना formula कैसे enter कर सकते हैं क्या procedure करने का पहले हमने दोजी से पढ़ लिए edited data भी पढ़ लिए autofilling data भी पढ़ लिए data का edit कैसे कर सकते है और autofill कैसे कर सकते हैं अब हमने पढ़ना है next topic हमास जहां से start होने लगा है entering a formula a formula is an equation that performs a calculation using values in the worksheet formula always begins with an equal sign followed by either values और self-reference और any operators formula हमेशा equation होती है ठीक है जैसे आप लोग अपने maths वगारा में equations लिखते हैं इस तरह की equation होती है formula के तो पर लिखी जाती है वो हमेशा जो formula होता है equal के sign से शुरू होता है हमेशा जब हमने कोई भी formula लिखना है सबसे पहले हमने इसको equal लाजमी लगाना equal का sign तो must होता होता है ठीक है उसके बाद हम लोग क्या करते है अपने जो भी हमारे पास values होती है वो लिखती है values के बाद हमारे पास operators होते हैं वो add करते है operators के बाद जो operators का मतलब है plus minus division multiplication और सारा कुछ हमारे पास operators कहलाते हैं पिर आपके पास example आते है चोटी सी equal to 23 plus 29 23 आपके पास word है data जो हमने लिखा हुआ है और plus operator हमने लगाया है add का और हमने 29 लिख दिया अब इसको अगर हमने इसको arrange उसमें लिखना है अपने formula के अंदर तो हम लोग कैसे लिखते हैं equal का sign लगाएंगे 23 जो है वो हमारे पास d8 पर दा डी हमारे पास column था 8 हमारे पास row थी d8 पर हमने लिखा 23 और हमने 7 थी f9 के उपर लिखा हुआ है 29 तो हमने जब इन दोनों को enter करेंगे तो हमारे पास next में हमारे पास इसी जिस पे cell के उपर हमने लिखा हुए formula उसी cell के उपर आपके पास answer आजएगा लेकिन उन्हें उपर अलग दी वी है नीचे अलग example दी वी है साथ उन्हें minus e9 भी लिख दिया है उन्हें बता दिया कि आप एक वक्त में एक से ज़्यादा एक लाइन के अंदर एक से ज़्यादा operators use कर सकते हैं ठीक है अब हम next में इसको पढ़ने लगे हैं कि हम लोग कैसे इसको perform कर सकते हैं कैस लिख सकते हैं procedure one by one अब इसमें हम discuss करने लगे हैं वो देखिए हैं अब देखिए हम आपास next आता है कि हम लोग ने simple formula जो होता है वो कैसे अपने cells के अंदर data को लिख सकते हैं formulas को लिख सकते हैं सबसे पहले हम आपास टैप आता है click the cell where the formula will be entered कि आपने वहां पे click करना है अपना लिखना है ठीक है फॉर एक्जेंबर हो दी हुई है D3 D3 क्यों पर आपने यहां पर formula लिखना है तो आपने यहां पर click कर दिया तो आपके पास एक्टिफ सेल बन गया और black border के साथ यह रिप्रेजेंट हो जाएगा फिर आपने लिखना क्या है उसमें लिखना यह है इकल साइन मस्क दालना हिदर एक्सल में ताकि उसको पर चल जाएगा यहां पर हम लोग फॉर्मा लिखने लगें देन हमार पास आता है click on the first cell containing a number for example B3 सबसे पहले हम लोगों ने देखना है हमार पास first cell होगा उस पर इन लिखा हूँ है first cell के उपर B3 के उपर को डिजिट ल देखा हूँ है B3 जो हमार पास B है हमारा पास column and 3 जो है वह हमार पास row है then आपने देखना है प्रेस दा addition sign फिर आप लोगों ने उसमें बीदि लिखने के बाद प्लस कर देना है addition करना है addition का sign लगा दें अगर आपने subtraction करना से प्रेक्शन लगा दें अगर आपने multiplication करना है मल्टीपिलेशन के लगा दें, अगर डिवीजन के लगा दें, वो हमारे पर डिपन्ट करता है, तो हमने अभी इसमें अडिशन करनी थी तो हमने Add का साइन लगा दिया, ताकि उसको पता चल जाए कि हमारे पास Add उपरेडर हमने यूज करना है, इसमें perform होगा Excel में Click on the second cell अब हमने second cell के उपर क्लिक करना है तो हमारे पस address उसका यहां पे लिखावा आजएगा तो जो उसका address आ रहा है वो आ रहा है C3 लिखावा तो हमने B3 के साथ प्रेस का sign दालना है then C3 लिख दिना है जब हम लोग इसमे add to better use कर देंगे उसको अब हमने प्रेस एंटर करना है और क्लिक एंटर बटन on the formula bar to complete the formula जब हमारे पस formula अपना complete होजएगा तो हम लोगों ने enter को click करके तो हमारे पस उसी जगा पे उसी cell के अंदर हमारे पस उसका answer निकलाएगा इसके पास हमारे पास आता है mathematical operators अब हमने इसमें पढ़ना है कि हम कैसे perform कर सकते हैं different operations को formulas के जरीए next हमारे पस एक table बना वह है उसको देखते हैं यह देखें operators हमारे पहले आता है add का operator इसका purpose होता है addition करना example उन्हों दी भी एक्स से पहले हम formula में equal sign लगाएंगे a1 plus a2 a1 जो हमारे बस address है cell address है हम लोग कोई साभी cell address जो हम लोग इने अपने type किया होगा वो हम लोग जहां पर लिखेंगे then हम इसमें subtraction भी कर सकते हैं multiplication भी कर सकते हैं और division भी कर सकते हैं सबके science जहां पर लिखेंगे हैं जब हमने multiplication करना होगा तो हम study का sign जूज करेंगे जब हमने division का sign जूज करना होगा तो हम लोग slash sign जूज करेंगे उमीद है कि आप लोग को lecture समझा जारगी होगी इस पूरे lecture में हम लोग ने सिफ यह discuss करना था कि data edit कैसे कर सकते है auto fill कैसे कर सकते है formula को excel spreadsheet के उपर लिख कैसे सकते है और उसके कौन कौन से operators है साथ इसके एक चोटा सा question आपके पास short question आता है short question number 5 अब मार पास short question 5 था what is auto filling data feature in excel तो हमने auto filling is the use of the fill handle to copy data and sequence across a range of cells the fill handle is at the right corner of each cell यहां तक इसकी definition लिखनी है then आपने इसकी example देनी है साथ यह इसकी example है auto filling of even numbers in column C from C2 to 16 मतलब कि यहां से लेके 2 से लेके 16 तक C1 से लेके C8 तक हमालबा जितने cells होते हैं वो सारा कुछ किसमें आता है range of cells के अंदर तो आप लोगों ने चोटी सी example साथ देनी है और definition के साथ must आप लोग example लाजमी दिया करें और जो जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको चीछ तरह से याद करें और अपनी copies के उपर ये short कोस्ट और long कोस्ट और उतारा करें अमीद है कि ये आपको lecture समझ आगी होगी थैंक यू, Allah अफेस